Hare krishna. तो आज हम लोग अध्याय कर रहे हैं अठारह, Pralambāsura का वध। तो krishna leela में ये जो Pralambāsura है, इसका वध जो है Balarama जी ने किया था, क्योंकि असल में ये जो Pralambāsura था, ये पिछले जन्म में एक गंधर्व है हुहू, उसका बेटा था, लेकिन अपराध के कारण, गलतियों के कारण इसे श्राप मिल गया था <clears throat> Kuber से। और ये जो Pralambāsura है, ये परस्त्री के प्रति आकर्षण, दूसरी औरतों के प्रति या पर पुरुषों के प्रति जो आकर्षण है, जिसे स्थूल काम वासना कहेंगे, और सराहना या प्रशंसा की इच्छा, यानी दूसरे हमारी सराहना करें, प्रशंसा करें, हम दूसरों की नज़र में अच्छे दिखें, लोग कहें कि कितना अच्छा आदमी है, मतलब कहने का मतलब लोगों से सर्टिफिकेट चाहिए, भगवान से नहीं चाहिए। तो ये जो गंधर्व है <clears throat> Pralambāsura, जो असल में बेटा था, तो इसके ये जो प्रतिनिधित्व करता है, ये <clears throat> इस स्थूल और सूक्ष्म जो काम वासना, यानी कि परस्त्री के प्रति आकर्षण और प्रशंसा की इच्छा लोगों से, तो इसका प्रतिनिधित्व करता है। और ये जो काम वासना है इस प्रकार की, इसका वध भी भगवान स्वयं नहीं करते, लेकिन गुरु की जो डांट है वो करती है। तो गुरु <clears throat> जो है आ, अपनी डांट से या किसी प्रकार से दंड देकर या कुछ नियम लगाकर आ, अपने शिष्य को या जो उन पर आश्रित हैं भक्ति के लिए, उनका इस प्रकार से उद्धार करते हैं कि वो इन परस्त्री आकर्षण से और <clears throat> इस प्रकार के स्थूल और सूक्ष्म प्रकार की जो काम वासना इससे बाहर आए। इसलिए जो गुरु की जो डांट है वो उसकी प्रशंसा करनी चाहिए या उसे सहर्ष स्वीकार करना चाहिए, उसके प्रति कोई मनमुटाव नहीं रखना चाहिए। जैसे एक बार सनातन गोस्वामी को चैतन्य महाप्रभु ने जब उनकी प्रशंसा की तो सनातन गोस्वामी को ज़्यादा अच्छा नहीं लगा, लेकिन जब गदाधर पंडित को चैतन्य महाप्रभु गाली दे रहे थे तो सनातन गोस्वामी ने कहा कि ये अच्छा है। तो गुरु की डांट खाना अच्छा है, प्रशंसा एक तरह से कह लो कि ज़्यादा अच्छा नहीं है। तो देख लेते हैं कि क्या था असल में। आ, ये जो दावाग्नि का पान किया था और कालिया दमन leela हुई थी, उसके बाद जो थी ग्रीष्म ऋतु आ गई थी। और श्रील प्रभुपाद कह रहे हैं कि भारत में जो गर्मी की ऋतु है इसका कोई ज़्यादा स्वागत नहीं किया जाता, कोई लोग इसे अच्छा नहीं मानते। लेकिन Vṛndāvana में क्योंकि krishna और Balarama स्वयं वहाँ पर थे, जो ब्रह्मा और शिव जी के नियामक हैं, तो उनके कारण जो ग्रीष्म ऋतु थी, जो गर्मी की, वो भी वसंत की तरह लग रही थी। <clears throat> क्योंकि वहाँ पर बहुत सारे झरने थे और उसमें झींगुर की आवाज़ भी लुप्त हो जाती थी और उन झरनों से ठंडी ठंडी हवाएँ बहती थी और उसका पानी जो था जब Vṛndāvana के जंगलों में फैलता था तो घास भी सूखती नहीं थी, हरी भरी रहती थी और बहुत सारे जो कमल के फूल थे यमुना में, तो वहाँ से जो पोलन्स यानी मकरंद जो थे वो हवा से उड़कर जो ग्वाल बाल या ब्रजवासी हैं उनको छूते थे तो उनको भी ठंडक प्रदान करते थे। और <clears throat> इसके अलावा जो Vṛndāvana है वो बहुत ही सुंदर है, बहुत सारे फूल खिलते थे, बहुत सारे हिरन वहाँ हैं <clears throat> और बहुत सारे पक्षी वहाँ पर जो हैं चहचहाट करते थे, कलरव करते थे और <clears throat> आ, मोर वहाँ नाचते गाते, मधुमक्खियाँ जो थी गुंजन करती और कोयल पंचम स्वर में गाती थी। तो बहुत मनोरम जो था वातावरण था Vṛndāvana का और लगता ही नहीं था कि गर्मी है। तो ऐसे मनोरम वातावरण में Vṛndāvana में जो krishna और बलराम है आनंद लेने के लिए गाय चराते हुए जाते थे, तो नाचते हुए जाते, गाते, कभी बीच में खेलते, कुश्ती लड़ते या अपना वो कुछ ग्वाल बाल जो थे श्रृंग बजाते थे। और कई देवी देवता जो थे krishna के ग्वाल बाल के रूप में आते थे और खूब उत्साहवर्धन करते थे जब krishna नाचते थे। <clears throat> इस प्रकार विभिन्न क्रीड़ाओं करते हुए अब असल में अभी भगवान krishna का मुंडन संस्कार नहीं हुआ था और कभी-कभी जो ग्वाल बाल थे अमल की यानी कि जो आंवला होता है उसकी बॉल्स बनाकर खेलते थे और कभी छुपा छुपाई खेलते और कभी हिरन या और पंछियों की नकल करते या मेंढक की तरह आवाज़ें निकालते, तो कभी झूला झूलते। तो ऐसे खेल खेल में एक बार क्या हुआ कि Pralambāsura जो है एक ग्वाल बाल बन के आ गया। उस दिन एक जो बालक है वो आया नहीं था तो उसने उसी का रूप ले लिया था और krishna बलराम को चुराने के मंशा से आया था। और जब वो टोली में घुस गया तो भगवान तो समझ गए कि कौन है, लेकिन उन्होंने उसका बहुत स्वागत किया कि आओ मित्र, तुम्हारा भी स्वागत है, हम एक खेल खेलते हैं। तो खेल ये था कि छुपा छुपाई का ही खेल चल रहा था और इसमें यह था कि हारने वाली जो टोली है, दो टोलियां बन गई थी, जो टोली हारेगी वो जीती हुई टोली को अपनी पीठ पर या कंधे पर लाद कर थोड़ी दूर तक ले जाएगी, यानी कि उसे ये दंड मिलेगा। तो इस प्रकार भगवान krishna जो थे अभिनय कर रहे थे कि उन्हें कुछ नहीं पता। और ये जो Pralambāsura है इस आ, ये सोच रहा था कि krishna को तो मैं बलवान बालक है, इसको तो अभी नहीं चुरा पाऊंगा, बलराम जी को ले जाता हूँ। तो ये जो krishna की टोली में हो गया Pralambāsura और krishna की टोली हार गई। तो krishna ने श्री दामा को उठाया और Pralambāsura ने बलराम जी को उठाया और प्रलंबा सुर जो है बलराम जी को उठाकर दूर निकल गया जंगल में। और बलराम जी सोच रहे थे कि ये मुझे तो यहीं पे उतारना था, इसने आगे क्यों लेके जा रहा है। तब उनको समझ में आया कि ये तो असुर है। और फिर बलराम जी ने अपना जो भार है वो बढ़ाना शुरू कर दिया, क्योंकि उनके पास बल है। और बढ़ाना शुरू किया तो हाँ, वो उठा नहीं पा रहा, पा रहा था प्रलंबासुर। तो उसने क्या किया कि वो भी अपने रूप में आ गया, बहुत ही विशाल रूप में, काला बिल्कुल, और बड़े बड़े बाल थे उसके, बड़ी आग जैसी आंखें थीं। और उसके ऊपर बलराम जी ऐसे लग रहे थे जैसे बादलों पर चांद जो है वो सैर कर रहा हो। और जब बलराम जी को समझ में आया तो उन्होंने एक मुक्का मारा और वो जो क्या कहते हैं झारखंड में कहते हैं कि खोपड़ा खुल गया। तो जो प्रलंबासुर था उसका मस्तिष्क जो सिर था वो फट गया, मुंह से खून निकलने लगा और वहीं धराशायी हो गया। ग्वाल बालों ने देखा कि तो असुर था तो खूब तालियां बजाई, बलराम जी की प्रशंसा की और देवी देवताओं ने पुष्पवृष्टि की। तो इस प्रकार ये जो प्रलंबासुर की कथा है। hare krishna, श्रील प्रभुपाद की जय।